आज की वीडियो में हम comparing quantities exercise 8.2 and question number three को सॉल्व करेंगे ओके क्वेश्चन क्या है? A shopkeeper buys 80 articles for 2400 rupees ठीक है? शॉपकीपर ने कितने आर्टिकल बाय किए? 80 बाय किए हैं ओके वो भी कितने कितने रुपए में बाय किए हैं? दो हज़ार चार सौ रुपये में। अस्सी आर्टिकल की कीमत है ये टोटल दो हज़ार चार सौ, है ना? And sells them for a profit of sixteen percent और ये जो 2400 में जो आर्टिकल खरीदे ना, इनको उसने बेचा है 16 परसेंट प्रॉफिट के साथ। मतलब चौबीस सौ रुपये पे उस पर सोलह सौ, सोलह परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। इस तरह से उसने कुछ बेचा है। ठीक है find the selling price of one article ठीक है, बेचने के बाद ये जो अस्सी आर्टिकल थे ना, उसमें से आपको एक आर्टिकल का रेट बताना है कि कितने पे बेचा है, उसने किस प्राइस पे बेचा है। ठीक है तो सबसे पहले आर्टिकल मान लेते हैं एट्टी थे, मान ले क्या है ही। ठीक है आर्टिकल जो उसने बाय किए थे वो कितने थे टोटल कीमत क्या थी? दो हज़ार चार सौ थी। ठीक है, सेल कितने पे किया? सोलह परसेंट प्रॉफिट के साथ किया है। और हमें क्या बताना है? सेलिंग जो उसने सेल किया है उसका एक आर्टिकल की कीमत बतानी है। ठीक है, तो सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा सोलह परसेंट का प्रॉफिट हुआ है इस पर चौबीस सौ रुपये पे। तो हमें ये पता है कि किसी का भी अगर परसेंटेज निकालना होता है तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो मतलब चौबीस सौ का सोलह परसेंट निकाल लेंगे तो इसमें क्या आ जाएगा? चौबीस सौ का सोलह परसेंट मतलब सोलह परसेंट प्रॉफिट आ जाएगा। और ये प्रॉफिट जुड़ेगा कैसे इसमें? क्योंकि जो हमारा इनिशियल प्राइस था चौबीस सौ, उस पर कितने का प्रॉफिट है? सोलह परसेंट का। चौबीस सौ प्लस सोलह परसेंट, तो सोलह परसेंट कैसे आया? चौबीस सौ मल्टीप्लाई सिक्सटीन परसेंट, सिक्सटीन परसेंट मतलब सिक्सटीन प्रतिशत, प्रति डिवाइडेड बाय हंड्रेड, शत मतलब हंड्रेड। ठीक है, इसके बाद मैंने इसको सॉल्व किया तो यहाँ पे मुझे फाइनल रिजल्ट जो है दो हज़ार सात सौ चौरासी रुपये मिले। ठीक है, तो इसका मतलब है कि स्टार्टिंग में जो उसने ख़रीद के लाया था वो चौबीस सौ रुपये का था, अब उसने सोलह परसेंट के प्रॉफिट के साथ उसको दो हज़ार सात सौ चौरासी रुपये बना दिया। ठीक है, मतलब तीन सौ चौरासी रुपये का उसे प्रॉफिट हुआ है सोलह परसेंट पे, तभी तो उसमें एड ऑन हुआ है, है ना, चौबीस सौ रुपये में। अब उसकी कीमत जो है दो हज़ार सात सौ चौरासी हो गई। ओके, अब क्या पूछ रहा है कि एक आर्टिकल की कीमत बतानी हमें, तो एक आर्टिकल की कीमत कैसे बता पाओगे? ये तो अस्सी आर्टिकल है। ठीक है, अब इसी को हम 80 से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पे हमें एक आर्टिकल की कीमत पता चल जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा गलत कर दिया था, थर्टी सिक्स लिख दिया था। ठीक है, तो thirty four point eight rupees होगी एक आर्टिकल की कॉस्ट। एक one article cost is thirty four point eight rupees. Hope so आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को like and share and subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.